जीत का सिलसिला जारी रखने उतरेगी न्यूजीलैंड तो नीदरलैंड्स की कोशिश पहली जीत पर। जी हां, बहुत स्वागत है आपका खेल का अड्डा में, मैं हूं आपके साथ सुदीप राजपूत। मौजूदा वर्ल्ड चैंपियन इंग्लैंड को हराकर जीत से आगाज करने वाली न्यूजीलैंड की टीम वनडे विश्व कप 2023 के अपने दूसरे मुकाबले को आज नीदरलैंड से खेलेगी। यानी कि आज का जो मुकाबला होगा विश्व कप के छठवें मुकाबले में नीदरलैंड्स और न्यूजीलैंड आमने सामने भिड़ेंगी। नीदरलैंड्स की टीम अपना पहला मैच पाकिस्तान के खिलाफ गंवा चुकी है। ऐसे में एक और जहां कीवी टीम लगातार दूसरी जीत की फिराक में होगी, तो वहीं नीदरलैंड की कोशिश पहली जीत दर्ज करने पर होगी। आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 शुरू हो चुका है और सभी 10 टीमें अपने पहले दौर के मैच खेल चुकी हैं। कुछ नतीजे चौंकाने वाले रहे तो कुछ उम्मीद के मुताबिक रहे। जैसे बात कर ली जाए कल के मैच की, कल जिस तरीके से एक समय इंडिया की जो टीम है वो लड़खड़ाई, यानी कि उसके 3 विकेट जो गिरे वो मात्र 2 रन पर, और जो टीम इंडिया के बैट से पहला रन आया वो आया तीसरे ओवर में। उसके बाद भी जिस तरीके से केएल राहुल और विराट कोहली के बीच जो साझेदारी होती है उससे टीम इंडिया को कहीं ना कहीं राहत मिली और टीम इंडिया ने जीत दर्ज की। आपको बता दें जिस तरीके से टीम इंडिया का टॉप ऑर्डर यानी कि 3 बैट्समैन जो पहली बार आउट हुए 0 पर, इसके पहले 1983 में ये कारनामा हुआ था। 1983 के बाद 2023 में दूसरी बार ये संजोग बना जब टीम इंडिया का टॉप ऑर्डर पूरी तरीके से धाराशायी रहा। अगर बात करें न्यूजीलैंड ने आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 का उद्घाटन मैच खेला और मौजूदा चैंपियन इंग्लैंड को हराकर अपने दबदबे वाले प्रदर्शन से सभी को चौंका दिया। अपने कप्तान विलियमसन की अनुपस्थिति में कीवी टीम के लिए बल्ले के सितारे डेविन कॉनवे और रचिन रविंद्र थे। आप सबको याद होगा कि जिस तरीके से इंग्लैंड के सामने जितनी बेहतरीन पारी खेली रचिन रविंद्र और डेविन कॉनवे ने, वो काफ़ी सराहनीय थी। यानी कि एक तरफ जहां डेविन कॉनवे एक सौ इक्यावन रन की पारी खेलते हैं तो वहीं दूसरी तरफ रचिन रविंद्र 122 रन बनाकर नाबाद लौटते हैं। और जिस तरह से उन्होंने खेला उससे पता चलता है कि वो अपने सभी विरोधियों के लिए एक महत्वपूर्ण खतरा बनने के लिए तैयार हैं। इस बीच नीदरलैंड की पाकिस्तान से हार के बाद बास दी लीडे बल्ले और गेंद दोनों से अकेले योद्धा के रूप में सामने आए। उन्हें बल्ले से विक्रमजीत का समर्थन जरूर मिला और यह प्राप्त साबित नहीं हुआ, यानी कि जो विक्रमजीत ने उनका साथ दिया ये टीम को जीत के दहलीज तक नहीं ले जा सका। न्यूजीलैंड एक ऐसी टीम है जो अपने कम से कम रैंकिंग वाली टीमों को जीत के साथ गति बनाकर अपने मेगा इवेंट का अभियान डिजाइन करती है। अब जबकि उन्होंने शुरुआत कर दी है, वे नहीं चाहेंगे कि कोई चूक हो और वो अंक जमा करने जारी रखेंगे। कथित तौर पर बात की जाए तो लाकी फर्ग्यूसन जो न्यूजीलैंड के एक अच्छे बॉलर हैं, काफ़ी पेस रखते हैं और विरोधी बैट्समैनों को ध्वस्त करने की अपने अंदर ताकत रखते हैं।
लॉकी फर्गूसन आगे बढ़ने और टीम में वापस आने के लिए तैयार हैं। अंततः कीवी गेंदबाजी आक्रमण को पूरा करेंगे। टिम साउदी और केन विलियमसन अभी भी तैयार नहीं, यानी कि चोट के चलते वो दोनों लोग अपना पहला मुकाबला नहीं खेल पाए थे और ऐसा कयास लगाया जा रहा कि आज दूसरे मैच में भी वो दोनों उपस्थित नहीं रहेंगे। क्योंकि नीदरलैंड कलाई की स्पिन के खिलाफ सबसे सहज टीम नहीं है, यानी कि जो नीदरलैंड की टीम है वो स्पिन के खिलाफ कुछ अच्छा प्रदर्शन का नहीं रहा है। ऐसे में ईशा सोढी को भी खिलाने का मौका मिल सकता है, क्योंकि ईशा सोढी एक शानदार स्पिनर हैं और अच्छे अच्छे बल्लेबाजों को वो चारचित कर सकते हैं। यानी कि आज ऐसा संभावना जताई जा रही है कि न्यूजीलैंड अपनी टीम में ईशा सोढी को शामिल करेगी। दूसरी ओर नीदरलैंड्स न्यूजीलैंड के खिलाफ एक बड़ी प्रतीक्षा के लिए तैयार है। खेलने में एक समय उनके पास पहला गेम जीतने की ठोस संभावना थी, लेकिन मध्यम क्रम में दबाव में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। कॉलिन एकरमैन और तेजा निदामानुरु जिस तरह और जिस स्थिति में अपने विकेट खोए, उससे विशेष रूप से नाखुश होंगे। नीदरलैंड की ओर से बेहतर बल्लेबाजी प्रयास निश्चित रूप से उन्हें किसी भी पक्ष के खिलाफ बेहतर मौका देगी, क्योंकि वो हमेशा गेंद से लिफाफे को आगे बढ़ा रहे हैं। यानी कि जिस तरीके से नीदरलैंड ने 2012 के बाद 2023 विश्व कप में क्वालिफाई किया, पहला मैच उनका पाकिस्तान से वाकई में निराशाजनक रहा, लेकिन जिस तरीके से टीम ने संघर्ष किया पाकिस्तानी बल्लेबाजों के तरफ, खास करके बास द लीडे ने पहले तो अपने गेंदबाजी से उन्होंने कमाल दिखाया, फिर बैटिंग करते हुए तेज तर्रार पारी खेली, लगभग सड़सठ रन बनाए। अगर बात की जाए आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 में न्यूजीलैंड बनाम नीदरलैंड के जो प्रमुख खिलाड़ी हैं उनके बारे में बात करें तो Devon Conway, Rachin Ravindra, Matt Henry, Bas de Leede, Vikramjit Singh, ये कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जो मैच का रुख कभी बदल सकते हैं। नीदरलैंड की तरफ से आप देखेंगे विक्रमजीत सिंह जो भारतीय मूल के खिलाड़ी हैं और जाके नीदरलैंड में खेलते हैं, एक अच्छे ऑलराउंडर के तौर पर वो आते हैं, बढ़िया बैटिंग परफॉर्मेंस उनका रहता है, गेंदबाजी बढ़िया करते हैं। बास डी लीडे जो नीदरलैंड की तरफ से खेलते हैं, उनको भी आपने पाकिस्तान के खिलाफ मैच में देखा था जिस तरीके से उन्होंने बॉलिंग की थी। पाकिस्तान के आप कह सकते हैं चाहे मिडिल ऑर्डर और लोअर ऑर्डर दोनों को उन्होंने बखूबी प्रभावित किया था, यानी कि उन्होंने अच्छे अच्छे खिलाड़ियों की बढ़िया परीक्षा ली थी। और जिस तरीके से लास्ट में आकर बैटिंग करते हैं, नो डाउट अगर किसी अच्छे बल्लेबाज का उस समय उनको साथ मिला होता तो पाकिस्तान के मुंह से वो जीत को छीन लेते। फिलहाल आज का जो मुकाबला ये होगा वो नीदरलैंड और न्यूजीलैंड के बीच होगा। डेढ़ बजे इसका टॉस होगा और दो बजे मैच शुरू होगा। ये मुकाबला आपको बता दें हैदराबाद में होगा। पहले मैच में जिस तरीके से न्यूजीलैंड ने इंग्लैंड के खिलाफ बैटिंग की, ताबड़तोड़ रन बनाए, जल्दी विकेट गिरने के बाद रचिन रविंद्र और डेविन कॉनवे ने पारी को आगे बढ़ाया और छत्तीस दशमलव दो ओवर में तीन सौ बयासी रनों को टारगेट उन्होंने चेज कर लिया आराम से। फिलहाल ये मुकाबला दो बजे शुरू होगा। आप बने रहिए News World India के साथ, हम आपको वर्ल्ड कप की पल पल का अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।